Field Marshal Jojo, you're our top man. Prepare to leave the house.
Number पाँच पर आ गई है फनी वॉर मूवी जिसके अंदर स्कारलेट बनी है हॉट डेयरिंग मॉम। मूवी का नाम है जोजो रैबिट और मूवी है साल 2019 की। मूवी के डायरेक्टर है हमारे चुलबुले से टाइका वाइटीटी। टाइका ने थॉर रैग्नारोक को भी डायरेक्ट किया है, ये आपको पता है, और इस मूवी के अंदर भी उन्होंने कमाल ही कर दिया है। टाइका ने भारी कॉन्सेप्ट को उठाकर काफी हल्का बनाकर खिलाया है जनता को। टाइका ने रिसर्च किया वर्ल्ड वॉर टू से रिलेटेड काफी सारी बातों का। वो वर्ल्ड वॉर टू के जर्मनी को लोगों के सामने दिखाना चाहते थे। टाइका को पता चला कि वर्ल्ड वॉर टू का जर्मनी ऊपर से खुशहाल लगता है, मगर उसके भीतर एक जबरदस्त खिचड़ी पक रही थी। वर्ल्ड वॉर टू का जर्मनी किसी दूसरे देश की वॉर मूवीज को अपने देश में नहीं चलाता था, वो इन मूवीज से दूर रहना ही पसंद करते थे। अब ऐसा क्यों है इसके बारे में तो मुझे भी नहीं पता। वो अपने आप को दुनिया के सामने ऐसे शो करते थे जैसे वो बहुत अच्छे भी हैं, सभ्य भी हैं, लेकिन बहुत रहस्यमयी भी हैं। तो ये सभी फैक्ट्स टाइका को उनकी रिसर्च से पता चला, जिससे वे काफी प्रभावित हुए। टाइका को लगा कि रील के अंदर रियल जर्मनी के दर्शन जो वर्ल्ड वॉर टू वाला था वो शायद से लोगों को दिखा पाएंगे, वो भी जोजो रैबिट और हाइल हिटलर की पागलपंती के साथ। स्कारलेट के चाहने वालों को इस मूवी में स्कारलेट का निभाया रोल काफी अलग सा लग सकता है, क्योंकि आमतौर पर अपनी फिल्मों में वो इस तरीके के रोल्स में नजर नहीं आती हैं। एवेंजर्स के अलावा ये दूसरी मूवी जहां तक मैंने देखी है जिसमें उनके किरदार की मौत हो गई है, क्योंकि जिस स्क्रिप्ट ने मूवी में उनके रोजी वाले लुक को उभारने में मदद की, उसी स्क्रिप्ट ने उनके किरदार का काम भी तमाम कर डाला। मूवी की स्क्रिप्ट की मूवी के सभी स्टार्स ने काफी तारीफ करी थी और जोजो का किरदार निभाने वाला ये बालक, इनका नाम है रोमन ग्रिफिन डेविस, ये इनकी पहली मूवी है। और हाँ, मूवी के लिए टाइका को ऑस्कर भी मिला और स्कारलेट जोहानसन को ऑस्कर नॉमिनेशन भी मिला। और हाँ, एक बात बताना तो भूल ही गया कि मूवी के डायरेक्टर टाइका वाइटिटी ही इस मूवी में हिटलर की भूमिका में नजर आते हैं।